मुवी के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है एक शिप जिस पे दो आदमी ड्रिंग के तलास में एक कंटेनर को खुलते हैं पर उसमें रेडियो एक्टिव वेस्ट होने के कारण वो वहीं मड़ जाते हैं और तभी उनका कैप्टन उन्हें शिप से बाहर फेकवा देत उसके बाद शिपट होता है और दिखाया जाता एक गारी जिसे एक आदमी चला रहा होता है उसका नाम मालकॉम रहता है वो एक लड़की के साथ्वाड करता है उसका नाम वेलैंटीना रहता है वो पीध Bash रहती है मालकॉम उन बनों का पासपोर्ट दिखा के वहां से निकल जाता है तभी Frank और टाकोनी कर दिखाए हब जाता है जहां गौरFight के पासपोर्ट दिखाने लिए रोका जाता है पर प्रम हहाँ से भाग को träum iz Sand जाता है उसका नाम Johnson रहता है और एरपोर्ट से बाहर आता है उसके वाद एक आदमी को दीखाया जाता है वह Binister तरा और किसी बड़े deal पे decision लेने वाला रहता है जैसे इंबार्मेंटs पे और जब वह अपने office में जाता है तो उसे एक cell phone packet में मिलता है वो phone बज रहा होता है तो हमें पता चलता है कि वो Johnson ने भेजा है और Eco Corp नाम की company से negotiate करने के लिए कहता है उसके बाद Frank को अपने घर में टीवी देखते वे दिखाया जाता है तभी एक गारी दिवार तोड़के अंदर आती है और यह वही गारी रहती है जिसे Malcolm चला रहा होता है Frank उसका ID देख एम्बुलेंस को बुलाता है और फिर एम्बुलेंस को Malcolm को ले जाते हुए दिखाया जाता है और जब Frank घर में वापस आता है तो देखता है कि उस गारी में एक लटकी भी रहती है वही जिसका नाम वैलिटीना रहता है Frank उसे उठाता है तो पता चलता है कि उसने और Malcolm ने जो bracelet पहना है वो तार छोड़ के दूर नहीं जा सकते हैं तब ही Frank एम्बुलेंस को रोकने बाहर जाता है पर वो नहीं रुकते हैं और ब्लास्ट हो जाता है उसके बाद सिंसिफ्ट होता है और Frank को दूसरे जगा खोश में आते वे दिखाया जाता है जहां वही ब्रस लेट Frank के हाथ में भी रहता है उसके बाद उसे तयार होते वे दिखाया जाता है वहां रखे कपड़े में उसके बाद जॉन्सन को आते विदिखाया जाता है चाहां वह Macomी वाले काम को ओफर करता है पर फ्रेंक मना कर देता है तब जॉन्सन उसे गन पॉइंट पे यहां करवाता र और फ्रेंक भी हां कर देता है। फैंक एक कणिशन रखता है कि वह अपन रामसेट कर दिये हैं उसके गारी में जब फ्रैंक गारी में बैठने जाता है तो देखता है वेलेंटीना भी उसी गारी में बैठी रहती है तब फ्रैंक जॉंसन से कहता है वह अकेले चलाना पसंद करता है तब जॉंसन ओके कहके वेलेंटीना को मारने वाला रहता है तब फ रहती है एंकर करके वहीं खड़ा रहे जब तक पेपर नहीं आ जाते उसके वादाकुनी को वही एक्सिडेंट वाले साइट यानि फ्रेंक के घर में दिखाया जाता है जहां वह छान बीन कर रहा होता है और गारी को वहां से भेज देता है इतने में कुछ लोग आते हैं और गारी को रोक उसमें से एक डिवाइस निकाल वहां से चले जाता हैं दूसरी तरफ वह दो मिनस्टर भी आपने आदमियों को लगाता है अपनी बीटी को खोजने के लिए जहां हमें पता चलता है कि वैलेंटीना उसकी बेटी रहती है उसके बात फ्रेंक और वैलेंटीना क दिखाया जाता है जहां फ्रेंग उसे बात करके डिटेल निकलना चारा होता है वही वैलेंटीना उसे बात करने से मना कर देती है फिर टाकोनी को उस जगह पे दिखाया जाता है जहां जॉंसन के लोगों ने डिवाइस निकाला था वो गारी के कैमरे में चेक करता है और उनक की फ्यूचर में वही रेडियू एक्टी में डंप कर सके और यह सब उसे एक दवाव में कराया जा रहा हुदा है उसके वाद टाकोनी को उसी गारी के साथ दिखाया जाता है जहां एक आदमी आके उसे कुछ फोटो दिखाता है तभी फ्रेंक और वेलेंटीना को दिखाया ज ले जाता है अपने एक फ्रेंट के पास जाने के लिए तेभी यह यह बात जों सनगाता है यह तो से निकलने का तरीखा भी पूचता है तब अंटकरीना सालों पहले यूएस मिलिटरी के लिए बनाया गया था और ये कैसे काम करता है और फ्रैंक से कहता है एक डिवाइस गारी में भी लगा हुआ होगा और उसे खोजने लगता है तभी जॉंसन के भेजे लोग वहां पहुंच जाते हैं और फ्रैंक को वापस उसी रास्ते पे लो यहां लगा है और फ्रैंक कहता है उसे गारी में से निकालने के लिए पर आटो कहता है यह वाइड है अगर निकालोगे तो ब्लस्ट हो सकता है उसके बाद फ्रैंक वहां से कपरे पहन कर निकलता है तभी जॉंसन का फोन आता है थोड़ी देर के बाद और बोलता है तुम अभी जिन्दा हो तब फ्रैंक कहता है अगर मुझसे काम चाहते हो तो पहले मुझे मेरे सारे सवालों का जवाब दो तब जॉंसन कहता है ओके एक गंटे में वहीं मिलो जहां जाने का तैह हुआ है उसके वासिंशिप्ट होता है और फ्रैंक को अपने गारी के साथ एक मार्क किया जाता है और हमें देखने को मिलता है एक आदमी फ्रैंक की गारी को लेकर वहां से भागता है, और फ्रैंक अपनी जान बचाने के लिए उस से गारी की पीछे भागता है और कोशिश करता है कि वह 75 फीट के रेंज में रहे जिससे कि वह ब्लाश्ट नहों और जैसे तै तब फ्रेंक उसे कहता है कि ये कुछ अमेरिकन्स का काम है और फिर दिखाया जाता है फ्रेंक जोंसन से बात करता है और दूसरी तरफ टाकोनी उसे ट्रेस करने में लगा हुआ रहता है और एक नई फोन खड़ित के वहां से चल देता है जोंसन के बताए कॉंडिनेट पे उस तो दिखाया जाता है कुछ लोग वहां वेलेंटीना को खोशते हुए आते हैं और जब वेलेंटीना पे नजर पड़ती है तो फ्रेंक उसे गारी में बैठा कर वहां से निकल जाता है पर वो लोग भी फ्रेंक का पीछा करते हैं तब ही फ्रेंक जॉंसन को कॉल कर इसके ज कर बच जाता है फिर फरेलेंटीना हो दिखाया जाता हो फ्रेंग्स आने की गोशिष करती है पर फ्रेंग्स मना करता दो वैलेंटी pushes कर हो उतारता है फिर दोनों में किस होता है। मिनिस्ट्र में पagd को नहीं कि दे रहा होता है कि तुमने अपने आदमी बेज़े हैं अपनी बेटी को लाने के लिए तब मिनिस्टर कहता है सुनो अगर मेरी लाटकी को कुछ हो गया तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूंगा कहीं से भी ढूंड कर निकाल कर मार डालूंगा और फिर फोन कट कर देता है उसके बाद फ्रेंक और फ्रेंटीना को बात करते दिखाया जाता है जहां फ्रेंटीना उसे बताती है कैसे उसे किड्नाप किया गया और वह कैसे मालकुम से मिल उसके बाद जॉंसन को फ्रेंक का लोकेशन फिर से दिखाने लगता है और वह फ्रेंक को कॉल करता है और उसे पुछता है कहां हो तुम तब फ्रेंग कहता है अपने डेस्टिनेशन के रास्ते में तब जॉंसन कहता है अब नहीं एक नया कॉडिनेशन देता और फ्रेंग को फॉलो करने के लिए कहता है उसके बाद मिनिस्टर को आतिव दिखाया जाता है जहां टाकोनी से उसकी सब दिखाया जाता है जहां टाकोनी फ्रेंग को सब बताता है यह सब उसकी बेटी के जान के बदले उनकी सिंगनेचर चाते हैं तभी फ्रेंग कहता है उसकी रेपूटेशन है हनेड़ परसें सैक्सिसफुल देट और वह वलेंटीना को वहीं छोड़ेगा जहां जॉंसन ने लिए तो फ्रेंग उसे भैसता है तभी जॉंसन उसकी ब्रैसलेट खोल देता है और उसे गाड़ी में लेके जहीं रहा होता है और अपने लोगों से कहता है फ्रेंग को मार gratis को मारेऑ लिए और वहाई गोली चलाने लिकाता है और जब तक टायर की हावा से अपनी जान बचा रहा होता है और जो पार्सल वाला बैग रहता है उसका इस्तमाल कर गारी सहीद बाहर निकलता है उसके बाद जॉंसन को एक इस्ट्रेशन पर दिखाया जाता फिर ट्रेंज से जाते हुए उसके बाद जब टाकोनी अपने टीम के साथ पहुंचता है तो देखता है कि फ्रेंग गारी पे बैठा है और एक ट्रैक्टर उसे के कर रहा होता है फिर जॉंसन मूनिस्टर को कॉल करता है पिछे से पुलीस भी उसे ट्रेस कर रही होती है और जॉंसन मिनिस्टर को कहता है तुम्हारे पास बस को चॉंसन का लोकेशन बता देता है तावी फ्रैंक वहां से निकल जाता है दूसरी तरब मिनिस्टर साइंट करने के लिए पेपर को पढ़ रहा होता है फिर सिंसिफ्ट होता है और ट्रेंट को दिखाया जाता है जिसमें जॉंसन और वैलेंटीना बैठे रहते हैं वहीं फ् कि फ्रैंक उन साब को मार के आगे बढ़ता है दूसरी तरह पुलिस भी उसे फालो कर रही होती है और जब फ्रैंक जॉंसन के पास पहुंचने वाला रहता है तभी उसके ब्रसलेट रेड़ लेवल पे शो करती है जिसे कि फ्रैंक वहीं रुख जाता है तभी जॉंसन भी को कहता अगर है हिमत तो आगे बढ़ होता हो फ्रैंक वहां से चला जाता और जाब तक जोंसन भी उस डिबे को अलग कर देता है कि जिसे की फ्रैंक अब ना आपाई तभी दिखाया जाता है अपनी गारी में जाके बैठता है और गारी के साथ जोंसन वाले डुबे में उतने देर में Frank वहाँ से भागता है जिसे कि बलाश होने से वो बच सके उसके बाद टाकोनी को मिनिस्टर को कॉल कर बताते हुए दिखाया जाता है आपकी बेटी अब सुरक्षित है तब मिनिस्टर अपना साइन किया हुआ पेपर को फार देता है और Frank फेलेंटीना के पास जाता है उसके बाद से शिफ्ट होता है और फिर से टाकोनी Frank को फिशिंग करते हुए दिखाया जाता है पर यहां साथ में वालेंटीना भी रहती और मुवी का दाइंड हो जाता है